तुम कितनी भी सुंदर क्यों ना हो, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगा। वह कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, मैं परवाह नहीं करता। तुम कहीं भी हो, मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा। नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं कि इस प्रकार के सेंटेंस इंग्लिश में कैसे बोलें। तो इसके लिए स्ट्रक्चर इस प्रकार से यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम यूज़ करेंगे no matter. No matter का मतलब होता है परवाह नहीं। उसके बाद यूज़ करना है डब्ल्यू एच word और उसके बाद यूज़ करना है एडजेक्टिव या फिर एडवर्ब, और उसके बाद आएगा एक सेंटेंस और प्लस फिर से सेंटेंस आएगा, यानी दो बार सेंटेंस आएगा। तो चलते एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। जैसे तुम कितनी भी सुंदर क्यों ना हो, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगा। सबसे पहले यूज़ करेंगे no matter, उसके बाद डब्ल्यू एच word का मतलब क्वेश्चन word, जिससे प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर आएगा हाउ, उसके बाद एडजेक्टिव है यहाँ पर ब्यूटीफुल, तो इस प्रकार से हो जाएगा no matter how beautiful, उसके बाद सेंटेंस you are, और फिर से एक सेंटेंस कॉमा देकर I will not marry you. तो इस प्रकार से हो जाएगा no matter how beautiful you are, I will not marry you. एक और एग्जाम्पल, जैसे वह कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, मैं परवाह नहीं करता। तो सबसे पहले यूज़ करेंगे no matter, उसके बाद how strong he is, I don't care. तो इस प्रकार से हो जाएगा no matter how strong he is, I don't care. एक और एग्जाम्पल, तुम कहीं भी हो, मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा। तो सबसे पहले यूज करेंगे no matter, उसके बाद कहीं की वेयर, उसके बाद सेंटेंस you are, और फिर से एक sentence I will find you. तो I hope आपको इस प्रकार के सेंटेंस बोलना आ गया होगा। यदि आ गया है तो एक सेंटेंस आपके लिए है। सेंटेंस है, तुम कितने ही कमज़ोर क्यों ना हो, मैं तुम्हें अंग्रेजी बोलना सिखा दूंगा। तो इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching guys.